हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आज का ये नया वीडियो में आप सभी को ढेर सारा बहुत सारा स्वागत है। मेरा नाम है गोपाल और दोस्तों आज का इस वीडियो में हम बात करेंगे Photo Editor Pro। ठीक है, एक फोटो एडिटर का प्रोजेक्ट है दोस्तों sketchware प्रो का, लेकिन काफ़ी ज़्यादा एडवांस एकदम प्रो लेवल का ज़बरदस्त प्रोजेक्ट फाइल है। आप जो है अपना फोटोज़ को अच्छे तरीके से एडिटिंग कर सकते हैं, बहुत सारे टूल्स ऑप्शन दिया गया है। ठीक है दोस्तों, आप जो है ना इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा, आपको ये प्रोजेक्ट बहुत से बहुत बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो चलिए दोस्तों आज का इस वीडियो को स्टार्ट मारते हैं। तो दोस्तों आज का ये वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम जो है क्रेडिट दे देते हैं इन भाई साहब को, आप सपोर्ट कीजिएगा दोस्तों, फुल सपोर्ट कीजिएगा ये प्रोजेक्ट फाइल के लिए फोटो एडिटर। ठीक है दोस्तों, काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त एकदम प्रो लेवल का प्रोजेक्ट फाइल है। और दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरा जो मोबाइल है ना पूरी तरह से दोस्तों टूट चुका है। ठीक है, आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर भी टूट गया है दोस्तों, उसके बाद यह ये कॉर्नर में भी टूट गया है, उसके बाद यहाँ पर भी टूट गया है दोस्तों, आप देख सकते हैं। ठीक है, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर भी टूट गया है, उसके बाद यहाँ पर भी टूट गया है, एकदम ख़त्म हो गया है दोस्तों। आप देखिए एकदम ख़त्म हो गया है, ये देखिए पूरी तरह से दोस्तों बिखर गया है टूट के। और दोस्तों इसका जो डिस्प्ले है ना, ये जो डिस्प्ले है इसका सर्विस सेंटर पर अवेलेबल ही नहीं है। ठीक है, और दोस्तों मैं जो है अभी नया मोबाइल परचेस नहीं कर सकता क्योंकि मेरे पास पैसा नहीं है दोस्तों, इसी से ही काम चलाना पड़ेगा। दोस्तों ये जो है ना मेरे हाथ से फिर से गिर के टूट गया, ये टू टाइम डिस्प्ले टूटा है। इस, इस इससे पहले भी डिस्प्ले टूटा था, बहुत मुश्किल से मेरे को डिस्प्ले मिला था और मैंने उसको रिपेयरिंग किया था, ठीक किया था। और ये सेकंड टाइम दोस्तों मेरा डिस्प्ले टूट गया है और मैं इसको रिपेयरिंग नहीं कर पा रहा हूँ क्योंकि डिस्प्ले मिल नहीं रहा है। ओके दोस्तों, आप थोड़ा सा समझने की कोशिश कीजिए। और दोस्तों ये जो टूटा हुआ है ना, आप इसको इग्नोर कीजिए, ठीक है। नहीं तो दोस्तों आप कमेंट करके बताइए, मैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग करके वीडियो बनाऊं या फिर जैसा मैं वीडियो बना रहा हूं वैसा ही वीडियो बनाऊं, आपको क्या पसंद है नीचे कमेंट करके बताइए। स्क्रीन रिकॉर्डिंग करके साइड में लगा के वीडियो बनाऊं या फिर ऐसा ही मैं वीडियो बनाऊं, जब डिस्प्ले मिलेगा तो मैं इसको ठीक कर लूँगा, आप कमेंट करके बताइए दोस्तों। और ये रहा दोस्तों फोटो एडिटर का प्रोजेक्ट फाइल है।
और दोस्तों ये पूरा कंप्लीट प्रोजेक्ट फाइल है, मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। इसके अंदर दोस्तों आपको बहुत सारे सेटिंग्स, ऑप्शन, टूल वगैरह आपको मिल जाएगा, बहुत कुछ है। आप अपना फ़ोटोज़ को दोस्तों एकदम अच्छे तरीके से दोस्तों जो है एडिट वगैरह कर सकते हैं, पेंटिंग कर सकते हैं, टेक्स्ट वगैरह ऐड कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर दिया गया है, ठीक है दोस्तों। मैं आपको जो है ना ये इंस्टॉल करके ही दिखा देता हूँ, ठीक है। डायरेक्ट दोस्तों मैं आपको ये एप्लीकेशन ओपन करके ही दिखा देता हूँ, तभी जाके आपको अच्छे तरीके से और भी बेहतर तरीके से आपको समझ में आएगा। वीडियो को कहीं पर भी स्किप ना करें दोस्तों, वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा, तभी जाके आपको समझ में आएगा और आपको ये वीडियो अच्छा लगेगा, ठीक है। और दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं ये प्रोजेक्ट फाइल जो है थोड़ा सा हैवी है, बड़ा है, इसीलिए यहाँ पर थोड़ा सा समय लग रहा है, ठीक है। बिल्ड होने के लिए समय लग रहा है दोस्तों। दोस्तों मैं वीडियो को कट नहीं कर रहा हूँ, आपके सामने ही इसको मैं बिल्ड कर रहा हूँ, क्योंकि बहुत सारे भाई कमेंट करते हैं जो भाई आपने प्रोजेक्ट को इंस्टॉल किया कोई एरर नहीं आया, आपका प्रोजेक्ट सक्सेसफुली बिल्ड हो गया है, लेकिन उसी प्रोजेक्ट को अगर हम अपना मोबाइल में डाउनलोड करते हैं तो एरर आता है, ठीक है दोस्तों। मैं आपको पूरा लाइव यहाँ पर दिखा रहा हूँ, प्रोजेक्ट में कोई भी एरर नहीं है और ये एकदम अच्छे तरीके से दोस्तों जो है कम्प्लीटली बिल्ड होके आ गया है। तो अभी हम इसको इंस्टॉल करेंगे दोस्तों और ओपन करेंगे। और ओपन करने के बाद दोस्तों ये कुछ इसका इंटरफेस आप देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर आपका पिक्चर एंड वीडियोस रिकॉर्डिंग करने के लिए ये आपको अलाउ मांग रहा है, तो आप इसको परमिशन अलाउ कर दीजिएगा। उसके बाद फ़ोटो वगैरह को सेव करने के लिए ये मीडिया स्टोरेज का दोस्तों एक्सेस मांग रहा है, तो आप इसको अलाउ कर दीजिएगा। उसके बाद आप जो है सपोर्ट कर सकते हैं दोस्तों, इन भाई साहब को विजिट कर सकते हैं, इनका ब्लॉग चैनल है, यूट्यूब चैनल है। उसके बाद हम इसको डिसमिस कर देते हैं दोस्तों, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों आप जो है कैमरा में जाके फ़ोटो को सिलेक्ट कर सकते हैं, नहीं तो दोस्तों आप जो है गैलरी में जाके फ़ोटो को सिलेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों हमने जो है यहाँ पर फ़ोटो को सिलेक्ट कर लिया है। आप यहाँ पर फ़ोटो को दोस्तों क्रॉप कर सकते हैं डायरेक्ट, ठीक है, अपने हिसाब से दोस्तों आप यहाँ पर स्क्रीन का जो साइज है आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो हमें चाहिए ये फुल, तो हमें फुल चाहिए दोस्तों। उसके बाद दोस्तों आप जो है यहाँ पर आपको ऑप्शन दिया गया है, आप रोटेट कर सकते हैं दोस्तों, देखिए। तो आप इसको यहाँ से दोस्तों प्लस कर सकते हैं, ठीक है। आप कोई दूसरा इमेजेस को दोस्तों आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं, तो हम इसको यहीं पर टिक कर देते हैं दोस्तों। यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर आपको एक मेनू मिलता है, new use new image. Image का साइज दोस्तों आप यहाँ पर चेंजेस कर सकते हैं, ठीक है, सेट कर सकते हैं। उसके बाद About मिलता है यहाँ पर दोस्तों, आप देख सकते हैं, इसको हम डिसमिस कर देंगे। उसके बाद दोस्तों एग्जिट ऐप, और यहाँ पर दोस्तों आप जो है इसको जूम इन जूम आउट कर सकते हैं शायद। तो ये बटन जो है दोस्तों अभी डिसेबल है, काम नहीं कर रहा है। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर अपना इमेज को सेव कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर शेयर कर सकते हैं, प्लस का आइकन के ऊपर क्लिक करते हैं तो दोस्तों आप यहाँ पर ऐड टेक्स्ट, आप जो है दोस्तों यहाँ पर टेक्स्ट को ऐड कर सकते हैं, ठीक है। इस तरीके से आप टेक्स्ट को दोस्तों ऐड कर सकते हैं, इसका कलर को सिलेक्ट कर सकते हैं दोस्तों।
आ, सेट कलर। और दोस्तों इसमें बग है, इसमें जो है ना ये जो आपका जो कीबोर्ड है इसमें ये नहीं आ रहा है, तो ये बग फिक्स करना पड़ेगा। यहाँ पर एडिट टेक्स्ट में कीबोर्ड नहीं आ रहा है। उसके बाद दोस्तों आप जो है इसको ऐड कर सकते हैं। ये देखिए, ये देखिए ये जो टेक्स्ट है दोस्तों इसको जो है ऐड कर सकते हैं। इसको जो है मैं यहीं पर रहने देता हूँ, कट कर देता हूँ, ठीक है। दोस्तों अगर आप इसमें कोई फ़ोटो वगैरह को ऐड करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं, ऐड इमेज। दोस्तों यहाँ से हम एक आ, इमेज को सिलेक्ट करते हैं। ये वाला मैंने मेरा थंबनेल फ़ोटो है दोस्तों, तो ये इमेज को मैंने सिलेक्ट किया है दोस्तों। आप जो है ना इमेजेस को सिलेक्ट कर सकते हैं दोस्तों, उसके बाद इसको कट कर सकते हैं। और इसमें दोस्तों आप और क्या क्या है दोस्तों आप देख सकते हैं, इसमें ड्रॉ कर सकते हैं दोस्तों, ड्रॉ। यहाँ पर दोस्तों आप जो है कुछ भी आप पेंटिंग कर सकते हैं। यहाँ पर आपको इरेजर का ऑप्शन मिलता है, आप इसको मिटा भी सकते हैं दोस्तों। उसके बाद आप जो है दोस्तों यहाँ पर आ, कलर सेट कर सकते हैं, से सिलेक्ट कलर। आप यहाँ पर अपना कलर सिलेक्ट कर सकते हैं दोस्तों, जो भी कलर आपको चाहिए। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर जो है ब्रश, यहाँ पर इसका जो साइज है आप इसको बड़ा छोटा कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर ओपासिटी है, अगर अगर आपको ओपासिटी ज़्यादा लगता है तो आप इसको कम कर सकते हैं दोस्तों, ये देखिए, ठीक है। दोस्तों आपने देखिए मतलब, और यहाँ से दोस्तों आप जो इसको बैक कर सकते हैं, जो भी आपने ड्रॉ किया है दोस्तों आप इसको एग्जिट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर कुछ ऑप्शन दिया गया है, यहाँ पर ब्राइटनेस दिया गया है दोस्तों, आप ब्राइटनेस को ज़्यादा हो गया। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर ये देखिए काफ़ी ये अच्छा लग रहा है, ये बैकग्राउंड में देखिए, साइड में कॉर्नर में देखिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर फ़िल्टर का ऑप्शन दिया गया है। यहाँ पर दोस्तों आपको बहुत सारे अलग-अलग फ़िल्टर्स देखने के लिए मिलेगा, ये देखिए, ठीक है, अलग-अलग फ़िल्टर्स यहाँ पर दिया गया है दोस्तों, ठीक है। बहुत सारे दोस्तों आपको यहाँ पर फ़िल्टर दिया गया है, बहुत सारा है, बहुत सारा। देखिए दोस्तों बहुत सारा फ़िल्टर आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा। तो हम इसको नॉर्मल कर देते हैं दोस्तों, ये रहा नॉर्मल। और दोस्तों आप जो है इसको यहाँ से सेव कर सकते हैं और दोस्तों ये जो है आपका फाइल में सेव हो जाएगा, ठीक है। काफ़ी अच्छा दोस्तों और ज़बरदस्त एकदम प्रो लेवल का ये प्रोजेक्ट फाइल है दोस्तों sketchware प्रो का। दोस्तों ज़रूर डाउनलोड कीजिए, ठीक है। वीडियो का डिस्क्रिप्शन में चेक कीजिए दोस्तों, आप ये जो वीडियो देख रहे हैं ना, इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में चेक कीजिए, वहाँ पर आपको ये प्रोजेक्ट का जो डाउनलोडिंग लिंक है ना वो मिलेगा। आप उसका पर क्लिक करके गूगल ड्राइव से दोस्तों आप इस प्रोजेक्ट फाइल को आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। और डाउनलोड करने के बाद दोस्तों आप इसको sketchware प्रो में, ये मैं sketchware प्रो को इस्तेमाल कर रहा हूँ, sketchware प्रो का जो लेटेस्ट वर्जन है ना उसी को ही, उसी में आप इसको इंपोर्ट कर लीजिए, ठीक है। इंपोर्ट करने के बाद दोस्तों आप इसको इंस्टॉल कीजिए, चेक कीजिए, देखिए, सीखिए और दोस्तों आप अपने लिए इससे भी अच्छा फोटो एडिटर का एप्लीकेशन आप बना सकते हैं sketchware में।
तो दोस्तों बस वीडियो में था इतना ही। मैं उम्मीद करता हूं आप सभी को हमारा ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो जरूर लाइक कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, नीचे आपको रेड कलर का सब्सक्राइब बटन देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है। बगल में घंटी बटन निकल के आएगा, उसको भी क्लिक कर दीजिए ऑल नोटिफिकेशन पर। दोस्तों मैं इस चैनल पर आप लोगों के लिए हर रोज नया नया interesting interesting videos upload करता रहता हूं, ठीक है। कोई भी क्वेश्चन है आपका, कोई भी सवाल है तो जरूर कमेंट कीजिए। और दोस्तों जितना हो सकता है आप सभी के पास इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.